हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता आज़ादी को पसंद करने वाले पक्षियों पर आधारित एक बहुत ही अद्भुत कविता है। कवि हमें पक्षियों के माध्यम से मनुष्य जीवन में आज़ादी का मूल्य बताना चाहता है। हम सभी जानते हैं कि आज़ादी से अधिक प्यारा कुछ भी नहीं होता है। पराधीनता किसी को भी पसंद नहीं होती, फिर चाहे वो इंसान हो या कोई पशु या पक्षी। इस कविता के माध्यम से कवि ने यही स्पष्ट करने की कोशिश की है कि गुलामी में भले ही आपको सभी सुख सुविधाएं क्यों न उपलब्ध हो और आज़ादी को जिंदगी में भले ही कष्ट ही कष्ट क्यों न हो, फिर भी सभी आज़ादी को ही चुनना पसंद करेंगे। प्रस्तुत कविता में कवि ने पिंजरे में कैद पक्षियों की मनोदशा का वर्णन किया है। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजबद्ध न गा पाएंगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। कविता की प्रस्तुत पंक्तियों में पिंजरे में बंद पक्षी अपनी व्यथा का वर्णन करते हुआ कहते हैं कि हम खुले और आज़ाद आसमान में उड़ने वाले पक्षी हैं, हम पिंजरे के अंदर बंद होकर खुशी से गाना नहीं गा पाएंगे। आज़ाद होने की चाह में पंख फड़फड़ाने के कारण सोने की सलाखों से टकराकर हमारे नर्म पंख टूट जाएंगे। कविता में कवि शिवमंगल सिंह सुमन जी ने पक्षी के माध्यम से मनुष्य जीवन में स्वतंत्रता के महत्व को दर्शाया है। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि गुलामी में कभी भी कोई भी अपना काम खुशी से नहीं कर सकता है। कनक तीलियों से कवि का तात्पर्य सुख सुविधाओं से है और कवि कहना चाहते हैं कि गुलामी में भले ही सारी सुख सुविधाएं हो, फिर भी सभी आज़ादी को पाने का प्रयास करते रहते हैं। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी, कनक कटोरी की मैदा से। कविता की प्रस्तुत पंक्तियों में पिंजरे में बंद पक्षी अपनी स्थिति से दुखी होकर अपनी व्यथा का वर्णन करता हुआ कहता है कि हम पक्षी बहता हुआ जल पीने वाले प्राणी हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि पक्षियों को बहता हुआ पानी अर्थात नदियों, झरनों का पानी पीना पसंद है। पिंजरे में गुलामी का जीवन जीने से अच्छा तो पक्षी भूखे प्यासे मर जाना पसंद करेंगे। पक्षी कहता है कि उसके लिए पिंजरे में सोने की कटोरी में रखी हुई मैदा से कहीं अच्छा नीम का कड़वा फल है। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि पक्षियों को पिंजरे में भले ही सोने की कटोरी में मैदा और पानी क्यों न दिया जाए, उस सोने की कटोरी में मैदा और पानी की जगह पक्षी को नदियों, झरनों का पानी पीना और मैदा से कहीं अच्छा नीम का कड़वा फल लगता है, क्योंकि स्वतंत्रता से जीवन जीते हुए कष्टों को झेलना गुलामी में सुख सुविधाओं के मिलने से हजार गुना अच्छा है। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुंगी पर के झूले। पंक्तियों में पक्षी अपने दुख को हम सभी से साझा करते हुए कहते हैं कि हमें सोने की जंजीरों से बने पिंजरे में बंद कर दिया गया है, जिसके कारण हम अपनी उड़ने की कला और रफ्तार सब कुछ भूल गए हैं। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि गुलामी के कारण पशु हो या हम मनुष्य सभी अपनी काबिलियत को धीरे धीरे भूल जाते हैं और गुलामी के कारण स्वतंत्रता से कुछ भी करना केवल एक सपना रह जाता है।
ऐसे थे अरमान की उड़ते, नील गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल, चुगते तारक अनार के दाने। पंक्तियों में पिंजरे में कैद पक्षी अपनी कल्पना में खोए हुए पिंजरे की कैद में आने से पहले की अपनी सोच को हमारे सामने उजागर करते हुए कहते हैं कि हम इस पिंजरे में कैद होने से पहले हमारी इच्छा थी कि नीले आसमान की सीमा तक उड़ते चले जाएं। अपनी सूरज की किरणों के जैसी लाल चोंच को खोलकर तारों के समान अनार के दानों को चुग लें। ये सब पक्षी की मात्र कल्पना है, क्योंकि वो पिंजरों के बंधन में कैद है। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि पिंजरे में कैद पक्षी अपनी कल्पना में खोए हुए अपनी अधूरी इच्छाओं को याद करके दुखी हो रहा है। भाव ये है कि गुलामी में रहता हुआ प्राणी अपनी स्वतंत्रता को कभी नहीं भूलता, क्योंकि गुलामी किसी को पसंद नहीं होती। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। पंक्तियों में पक्षी अपने मन की बात को हम तक पहुंचने की कोशिश करते हुए कहता है कि यदि हम आज़ाद होते तो जिसकी कोई सीमा नहीं है, ऐसे आकाश की सीमा को पार करने के लिए दूसरे पक्षियों से बढ़ जाने का प्रयत्न करते रहते। पक्षी कहता है कि या तो हम क्षितिज तक पहुंच जाते या हमारी सांसें थम जाती। कहने का तात्पर्य यह है कि पक्षी क्षितिज को पार करने के लिए अपने प्राणों का त्याग करने को भी तैयार हैं। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि स्वतंत्र प्राणी अपनी किसी भी इच्छा को पूरा करने के लिए किसी भी हद को पार कर सकता है, किंतु गुलामी में जीने वाला प्राणी केवल आज़ादी से कुछ भी करने के केवल स्वप्न ही देख सकता है। नीर न दो, चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। पंक्तियों में पक्षी उसे पिंजरे में कैद करने वाले व्यक्ति से प्रार्थना करता हुआ कहता है कि भले ही हमें पेड़ पर टहनियों के घोंसले में न रहने दो और चाहो तो हमारे रहने के स्थान को भी नष्ट कर डालो, परंतु जब भगवान ने हमें पंख दिए हैं तो हमारी बेचैन उड़ान में रुकावट न डालो। कहने का तात्पर्य यह है कि पक्षी अपनी आज़ादी चाहता है और वह अपने आप को कैद करने वाले व्यक्ति को याद दिला रहा है कि वह एक पक्षी है और उड़ना उसका अधिकार है, अतः उसे आज़ाद किया जाए। इन पंक्तियों में कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि भगवान ने सभी प्राणियों को किसी न किसी विशेषता के साथ इस धरती पर भेजा है। जैसे पक्षियों की विशेषता है उड़ना, सभी को अपनी विशेषताओं के साथ जीने का अधिकार है, अतः किसी के भी मार्ग में विघ्न डालना उचित नहीं है। हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता कवि शिवमंगल सिंह सुमन जी की एक बहुत ही अद्भुत कविता है। इस कविता में कवि हमें पक्षियों के माध्यम से मनुष्य जीवन में आज़ादी का मूल्य बताना चाहता है। प्रस्तुत कविता में कवि पिंजरे में बंद पक्षी की व्यथा का वर्णन करते हुआ कहते हैं कि पक्षी खुले और आज़ाद आसमान में उड़ने वाले प्राणी हैं। पिंजरे के अंदर बंद होकर न तो वे खुशी से गाना गा पाएंगे और न ही खाना और पानी पी पाएंगे।
आज़ाद होने की चाह में जब वे अपने नर्म पंख फफड़ाएंगे तो पिंजरे की सोने की सलाखों से टकराकर उनके पंख टूट जाएंगे। पक्षियों को बहता हुआ पानी अर्थात नदियों, झरनों का पानी पीना पसंद है। उसके लिए पिंजरे में सोने की कटोरी में रखा हुआ पानी और मैदा को खाने से अच्छा वे भूखे प्यासे मर जाएंगे, क्योंकि उन्हें उस सोने की कटोरी में रखा हुआ पानी और मैदा से कहीं अच्छा नीम का कड़वा फल लगता है, क्योंकि वे उसे आज़ादी के साथ खा सकते हैं। सोने की जंजीरों से बने पिंजरे में बंद कर दिए जाने के कारण पक्षी अपनी उड़ने की कला और रफ्तार सब कुछ भूल गए हैं। अब तो वे केवल सपने में ही पेड़ों की ऊंची डालियों में झूला झूल सकते हैं। इस पिंजरे में कैद होने से पहले पक्षी की इच्छा थी कि वो नीले आसमान की सीमा तक उड़ते चला जाए। वो अपनी सूरज की किरणों के जैसी लाल चोंच को खोलकर तारों के समान अनार के दानों को चुग ले। ये सब पक्षी की मात्र कल्पना है, क्योंकि वो पिंजरों के बंधन में कैद है। कविता में पक्षी अपने मन की बात को हम तक पहुंचाने का प्रयास भी कर रहा है। वो कहता है कि अगर वो आज़ाद होता तो क्षितिज को पार करने के लिए अपने प्राणों का त्याग करने से भी पीछे नहीं हटता। प्रस्तुत कविता में पक्षी उसे पिंजरे में कैद करने वाले व्यक्ति से प्रार्थना करता हुआ कहता है कि भले ही वो पक्षी को पेड़ पर टहनियों के घोंसले में न रहने दे और चाहे उसके रहने के स्थान को भी नष्ट कर दे, परंतु जब भगवान ने उसे पंख दिए हैं तो उसकी उड़ान में रुकावट ना डाले। संपूर्ण कविता का आशय यह है कि पक्षी को गुलामी में मिलने वाली सुख सुविधाओं और देखभाल से कहीं अच्छी कठिन आज़ादी लग रही है। वो आज़ाद होकर बहता पानी पीना चाहता है, कड़वा नीम का फल खाना चाहता है, क्षितिज तक अपने साथियों संग प्रतिस्पर्धा करना चाहता है। इसी कारण वो अंत में प्रार्थना कर रहा है कि यदि उसे भगवान ने उड़ने के लिए पंख दिए हैं तो उसे खुले आसमान में आज़ादी के साथ उड़ने दिया जाए।